नमस्कार, आप देख रहे हैं Darsh News. सुबह के इस खास बुलेटिन में आप सबका स्वागत है। तो चलिए सीधे बढ़ते हैं 10 बजे की 10 प्रमुख खबरों की ओर। आज पूरे देश में हर्षोल्लास के साथ बकरीद का पर्व मनाया जा रहा है। इसी क्रम में राजधानी पटना के गांधी मैदान में मुसलमान भाइयों ने बकरीद की नमाज अदा की। इस दौरान गांधी मैदान के चारों ओर चाक चौबंद व्यवस्था दिखी। वहीं आज प्रदेश के मुखिया नीतीश कुमार ने भी बकरीद को लेकर बिहारवासियों के साथ देशवासियों को भी बधाई दी। उधर आज देश के गृह मंत्री अमित शाह bihar के लखीसराय जिले में खूब गरजेंगे। इस दौरान वे पूरी ताकत दिखाएंगे। लखीसराय में एक रैली को संबोधित करेंगे। वहीं बीजेपी की तरफ से रैली में शामिल होकर उसे सफल बनाने के लिए लोगों से अपील की गई है। बता दें कि इससे पहले वह लगभग तीन महीने पहले bihar आए थे। इधर आरएलजेडी सुप्रीमो उपेंद्र कुशवाहा ने शिक्षक अभ्यर्थियों को लेकर सीएम नीतीश कुमार पर जबरदस्त हमला बोल दिया है। उन्होंने कहा कि सुशासन सरकार की यही उपलब्धि है कि 18 सालों में अपने राज्य में स्कूल में पढ़ाने लायक पर्याप्त शिक्षक भी नहीं बना पाए। वहीं राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को भी उपेंद्र कुशवाहा ने जमकर सुना दिया। बढ़ते हैं अगले खबर की ओर, जहां शिक्षा विभाग ने एक बार फिर कर्मियों के लिए फरमान जारी कर दिया है, जो चर्चा का विषय बना हुआ है। अधिसूचना के अनुसार कर्मियों को अब जीन्स टी शर्ट पहनकर कार्यालय आने पर प्रतिबंधित किया गया है। कर्मियों को फॉर्मल ड्रेस पहनकर आने के लिए कहा गया है। इधर bihar के जिलों में मानसून अब पूरी तरह अपना असर दिखा रहा है। इस बीच लोगों को अगले तीन दिन तक गर्मी से बड़ी राहत मिलेगी। मौसम विभाग की माने तो आज लगभग सभी जिलों में हल्की बारिश या बादल छाए रहेंगे। साथ ही नौ जिलों में आज भारी वर्षा की चेतावनी दी गई है। इनमें पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, मधुबनी, भागलपुर, बांका, खगड़िया, कटिहार, मधेपुरा और सीतामढ़ी शामिल हैं। वहीं पटना के हवाई यात्रियों के लिए एक अच्छी खबर है। दरअसल पटना एयरपोर्ट पर कैट वन लगाई जाएगी। इस लाइट के इंस्टॉलेशन के बाद सर्दी के मौसम में घना कोहरा होने के बाद भी फ्लाइट को लैंड कराया जा सकता है। अभी ज़्यादा कोहरा होने या विजिबिलिटी कम होने के बाद फ्लाइट को रद्द करना पड़ता है, जिससे अब यात्रियों को निजात मिल जाएगा।
इधर खबर बक्सर से है, जहां रंगदारी में दो किलो मछली नहीं देने पर तालाब में गांव के ही युवक ने जहर डाल दिया, जिसके बाद मछुआरों को पाँच लाख रुपए का भारी नुकसान हो गया है। आर्थिक तंगी से जूझ रहे परिवार के बीच अब कोहराम मच गया है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी है। बढ़ते हैं अगले खबर की ओर, जहां भारतीय स्टार विकेटकीपर बल्लेबाज ऋषभ पंत इन दिनों कार एक्सीडेंट के बाद अपनी इंजरी से रिकवर हो रहे हैं। इस बीच ऋषभ पंत ने भारत में खेले जाने वाले वर्ल्ड कप 2023 से पहले अपने Instagram बायो में बड़ा बदलाव किया है। दरअसल भारतीय विकेटकीपर बल्लेबाज ने अपनी दूसरी डेट ऑफ बर्थ पाँच एक दो हज़ार तेईस लिखी है। पंत ने अपने एक्सीडेंट को लेकर इस दूसरी डेट ऑफ बर्थ को शेयर किया है। कार्तिक आर्यन और कियारा आडवाणी की फिल्म सत्य प्रेम की कथा का गाना पसूरी रिलीज के वक्त से ही सोशल मीडिया पर खूब सुर्खियां बटोर रहा है। जिन लोगों को गाना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया और उन्होंने मेकर्स को इसके लिए ट्रोल करना शुरू कर दिया है। वहीं अब इस ट्रोलिंग पर ओरिजिनल गाने की सिंगर शे गिल ने चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने कहा कि गाने को लेकर जो लोग सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग कर रहे हैं वो बिल्कुल सही नहीं है। अगर आप लोगों को ये गाना पसंद नहीं है तो आप इसे मत सुनिए। इधर साउथ इंडस्ट्री में नेगेटिव किरदार के जरिए लोगों का दिल जीतने वाले एक्टर कबीर दुहन अब सात फेरों के बंधन में बंध चुके हैं। एक्टर ने हरियाणा की रहने वाली एक टीचर से ब्याह रचाया है, जिसकी कुछ तस्वीरें उन्होंने सोशल मीडिया पर फैंस के साथ शेयर की है। इन तस्वीरों में कबीर क्रीम कलर की शेरवानी पहने हुए दूल्हा बने नजर आ रहे हैं। वहीं कबीर की दुल्हनिया लाल सुर्ख जोड़े में काफी ज्यादा खूबसूरत लग रही हैं। तो फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही हम Twitter, Instagram और Facebook पर भी उपलब्ध हैं, तो वहाँ पर भी जाकर आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं।